हाँ जी नमस्कार, आप सभी बच्चों का मैं स्वागत करूंगा आपके अपने YouTube channel study with Ritesh में। Bihar Paramedical 2023 का एग्जामिनेशन फॉर्म रिलीज होने के बाद आप में से काफ़ी बच्चों के मन में तरह तरह के क्वेश्चंस चल रहे थे। काफ़ी बच्चों के द्वारा ये पूछा जा रहा था कि सर इसका सिलेबस क्या है, एग्जामिनेशन पैटर्न क्या रहेगा, और काफ़ी बच्चों के द्वारा पूछा गया कि सर इस बार टोटल सीट्स कितनी है, यानी Bihar Paramedical 2023 में बॉयज़ की कितनी सीट्स है, गर्ल्स की कितनी सीट्स है। तो इस पर भी मैंने एक वीडियो बनाया, सिलेबस के ऊपर भी मैंने वीडियो बनाया, काफ़ी अच्छा खासा रिस्पांस आप लोग के द्वारा देखने को मिला। अब इसके बाद बात ये आती है कि अभी भी काफ़ी बच्चे पूछ रहे हैं कि सर इस बार जीएनएम कोर्स के लिए, जी हाँ जीएनएम कोर्स के लिए जो है हमें कितना मार्क्स तक लाना होगा, कितना रैंक तक लाना होगा जिससे हमें इजली जीएनएम कोर्स मिल जाए। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जीएनएम कोर्स के बारे में, यानी जीएनएम जो कि केवल महिलाओं के लिए है, यानी गर्ल्स लोगों के लिए। तो यहाँ पे ध्यान देना है आपको, यहाँ पे देखिए सभी छात्र ध्यान देंगे, ठीक है। स्क्रीन पे आप लोग ध्यान दीजिएगा। देखिए यहाँ पे मैं पीडीएफ बना के लेके आया हूँ ताकि आप लोग को यहाँ पे अच्छे से समझा सकूँ, क्लियरली समझा सकूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस बार जीएनएम कोर्स 2023 की जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ रहने वाली है, यानी कितने रैंक तक वाले बच्चों को यहाँ जीएनएम मिलेगा, ठीक है। इस बार जो है बच्चों पीएमसीएच को भी हटा दिया गया है, तो इस बार जो है कट ऑफ थोड़ी हाई जाएगी, यानी इस बार जो है कम रैंक वालों को ही जो है यहाँ पे जीएनएम का कोर्स देखने को मिल सकता है। तो फिर भी बात करेंगे कितना रैंक आपका होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे जब आपका रैंक कार्ड आ जाएगा, जब आपका रिजल्ट आएगा, उसके कुछ दिनों के बाद आपका रैंक कार्ड जारी कर दिया जाएगा, ठीक है। फिलहाल जो है रिजल्ट आते ही रैंक कार्ड शो होने लगता है, तो आपको रैंक कार्ड में मिलाना है, आपको रैंक कार्ड में मिलाना है। देखिए यदि आपका कैटेगरी यूआर है, यानी जनरल कैटेगरी में आते हैं, और अगर आपका 2500 रैंक तक के अंदर में है, 2500 रैंक तक के अंदर में है, तो आपको यहाँ जीएनएम कोर्स मिल जाएगा ईजिली। यदि आप एसटी कैटेगरी में हो और एसटी में अगर आप 60 रैंक तक लेके आते हो तो यहाँ पे आपको जीएनएम का कोई भी कॉलेजेस मिल सकता है। यदि आप एससी कैटेगरी में आते हो और आपका 1100 रैंक तक है तो यहाँ पे आपको ईजिली जीएनएम कोर्स मिल जाएगा। यदि आपका बीएससी कैटेगरी है, यानी बैकवर्ड कास्ट, अब देखो बीसी में भी जो है कुछ बच्चे बीसी में है, कुछ बच्चे ईबीसी में आते हैं। तो देखिए बीसी वालों के लिए जो है यहाँ पे 1300 रैंक के अंदर अगर आप आते हो तो मिल जाएगा। ईबीसी यानी इसमें जो है अगर आपका रैंक 1000 रैंक तक आता है तो मिल जाएगा। यदि आप आरसीजी में आते हो और आरसीजी में 1100 रैंक तक आता है आपका, तो इजिली आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा। यदि आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में आते हो तो यहाँ पे 300 रैंक तक लाना होगा। ईडब्ल्यूएस देखिए इसका मतलब ये हुआ सर बहुत से ऐसे छात्र हैं जनरल कैटेगरी में आते हैं, लेकिन जनरल कैटेगरी में आने के बावजूद भी उनकी आर्थिक स्थिति सही नहीं होती है, तो वहाँ पे उन्हें गवर्नमेंट 10% का रिजर्वेशन देता है यदि वो ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट लगाते हैं तब, यानी इकोनॉमिकली वीक सेक्शन, ठीक है। तो यदि आप जनरल कैटेगरी में हो और आपके पास ईडब्ल्यूएस।
का सर्टिफिकेट है तो यहाँ पे आपको 10% का रिजर्वेशन मिलेगा। तो ईडब्ल्यूएस से यदि आपका 300 रैंक तक आता है तो ईजिली आपको जीएनएम कोर्स मिल जाएगा, ठीक है। तो ये बात रहा बच्चों जीएनएम कोर्स का मैंने कट ऑफ बताया, इतना ही रहेगा अप्रॉक्सीमेट देखा जाए तो। अब दोस्तों यदि आप चाहते हो कि मैं ANM, pharmacy, lab tech, OT assistant, physiotherapy, radiology पे भी मैं वीडियो बनाऊं तो आप लोग जो है वीडियो के कमेंट सेक्शन में अवश्य बोलिएगा।